अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome back to my channel Kahf tutorials. आज के ट्यूटोरियल में हम umbrella frock स्टिच करेंगे। मेजरमेंट जो है वो मैं साथ साथ शो करती जा रही हूँ, आप लोग वहाँ से देख के अगर सेम मेजरमेंट रख के कटिंग करनी हो तो कर सकते हैं। ये वाला साइज़ जो है आठ से नौ साल की बच्ची का है। हेल्दी बच्ची हो तब भी आप रख सकते हैं, ज़्यादा हेल्दी हो तब नहीं, मतलब नॉर्मल के लिए आप रख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से करते हुए कंधे की कटिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बॉक्स तैयार किया है, उसके ऊपर जो है अब मैं एक इंच का निशान लगाऊंगी, हाफ इंच कटिंग के लिए और हाफ इंच stitching के लिए। यहाँ पे जो चेस्ट का निशान है वो मैंने साढ़े सात इंच पे लगाया है। इसके बाद कंधे की कुछ इस तरह से गुलाई कर लेंगे और इसके बाद जो है जो फिटिंग का निशान लगाना है वो मैं साढ़े छः इंच पे लगाऊंगी। इसके बाद इन दोनों पॉइंट्स को जो है तिरछी लाइन लगा के मिला लेंगे। जो गले की चौड़ाई है वो मैंने दो इंच रखी है। उसके बाद जो हाफ इंच हमने कटिंग के लिए रखा था उसके साथ इस पॉइंट को मिला लेंगे। बैक साइड का जो गला है वो मैं दो इंच गहराई में रखूँगी। बैक साइड का जो है वो ज़्यादा डीप नहीं करना। फ्रंट साइड का जो है वो साढ़े तीन इंच पे मैं निशान लगाया है। उसी तरह से सेम वे में एक बॉक्स तैयार करके तो फ्रंट साइड के गले की भी गुलाई कर लेंगे। यहाँ पे अब मैं हाफ इंच जो है निशान लगा के इसको थोड़ा सा गुलाई वाली शेप में कट करूँगी। ये वाली अगर आप लोग यहाँ से गुलाई करते हैं तो जो बॉडी की शेप है वो उसकी शेप काफ़ी अच्छी आएगी और फ्रॉक जो स्टिच हुआ होगा वो प्रोफेशनल लुक देगा। बैक साइड के गले की कटिंग करने के बाद यहाँ से एक पीस को निकाल लेंगे और फ्रंट साइड का जो पीस है उसकी दोबारा से कटिंग कर लेंगे। डीप कटिंग करनी है। और इसके बाद बाजुओं की जो लेंथ है वो मैंने साढ़े इंच सात इंच रखी है और विड्थ जो है इसकी वो सात इंच है। यहाँ पे मैं डेढ़ इंच का निशान लगाऊंगी, नीचे दो इंच का निशान लगाएंगे। इसके बाद ये जो दो पॉइंट्स हमारे पास आते हैं इनको तिरछी लाइन लगा के मिला लेंगे। तिरछी लाइन का हाफ काट लेंगे और उसके बाद यहाँ पे हाफ इंच जो है एक्स्ट्रा निशान लगा के यहाँ से हम लोग जो है गोलाई करेंगे। इसको हम इसी तरह से कट कर लेंगे। इसके बाद कंधे का निशान लगा लेंगे और इसको जो है वो कट कर लेंगे। आगे से आप लोगों ने कट नहीं करना। यहाँ पे मैं इलास्टिक यूज़ करूँगी तो मैंने कंधे का निशान और जो आगे से मैंने हाफ इंच फोल्ड करना है उस पर कट का निशान लगा लिया है। इसके बाद जो नीचे वाला हम पीस तैयार करेंगे, फ्रॉक Umbrella है तो इसके लिए फैब्रिक जो है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा चाहिए होगा। इस तरह से मैंने जो है फैब्रिक को तय लगाई हुई है, आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर हम हम इसको खोलेंगे तो ये पचास इंच जो है इसकी चौड़ाई और पचास इंच ही लंबाई होगी। तय लगा के पच्चीस इंच आ रही है। यहाँ से हमने मापना है, साढ़े छः इंच हमने रखा था, उसी तरह से हमने यहाँ से भी साढ़े छः इंच ही लाना है। पहले हम अंदाजे से मापेंगे। यहाँ पे चार इंच आ रहा था तो इसी तरह से अब मैं चार इंच का निशान लगा के तो गुलाई की शेप में कुछ इस तरह से निशान लगा लूँगी कि साढ़े छः इंच जो है वो पूरा आ जाए। यहाँ पे निशान लगाने के बाद हम लोग इसको माप लेंगे और उसके बाद इसको कट करेंगे। यहाँ पे जो लेंथ रखनी है वो मैं ट्वेंटी फाइव इंचज़ रख रही हूँ। तो उसी तरह से जैसे हमने ऊपर वाला गुलाई का निशान लगाया है उसी तरह से हम इंचज़ टेप को पकड़ते जाएंगे और आगे निशान लगाते जाएंगे ट्वेंटी फाइव इंचज़ पे।
ये वाला निशान कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ पे इसकी जो कटिंग है वो फ्रॉक की कंप्लीट है। इस तरह से अगर हम लोग फ्रॉक कट करेंगे तो यहाँ पे नीचे वाले पार्ट में ना तो जोड़ आएंगे और आप लोग इसका जो फ्लेयर है वो चेक कर सकते हैं, बहुत अच्छा आता है और बहुत प्यारा फ्रॉक तैयार होता है। बैक साइड का जो नेक है वो हम चार इंच और कट कर लेंगे बटन पट्टी बनाने के लिए। यहाँ पे अब मैं एक पीस कट करूँगी तिरछा रख के। ये वाला पीस आप लोगों ने तिरछा ही कट करना है क्योंकि नेक की गोलाई होती है तो उस पर इसकी जो फिनिशिंग है इस तरह कट करने से बहुत अच्छी आएगी। यहाँ पे मैंने टू पीसेस और कट किए हैं। इस पीस को मैंने तय लगाया हुआ है, खोल के ये तीन इंच होगा तो तय लगा के डेढ़ इंच है। इसके बाद ये वाला पीस जो है बैक साइड पे लगाने के लिए मैंने कट किया है। ये वाले पीस को आप फोल्ड करके दरमियान में एक लाइन जो है वो बना सकते हैं। इसके बाद कुछ इस तरह से पीस को लगाएंगे, नीचे से बॉक्स वाली शेप नहीं रखनी, थोड़ा सा नोक बना लेनी है ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो अच्छी आए। यहाँ से मैं पीस कट कर लूँगी थोड़ा सा और यहाँ पे मैंने एक लूप तैयार किया हुआ है बटन बंद करने के लिए। तो इस तरह से रखते हुए इसको जो है इसके अंदर रखेंगे और ऊपर फैब्रिक रख के तो सिलाई लगा लेंगे। सिलाई कंप्लीट करने के बाद जो अंदर वाला फैब्रिक है हम उसको कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद इसको सीधा करने के बाद हमने इस्त्री के साथ इसको अच्छी तरह से जो है इसको फोल्ड कर लेना है ताकि इसकी जो लुक है वो अच्छी आ जाए। इस तरह करने से जो है साथ साथ अगर आप इस्त्री करते जाएंगे तो जो सूट की लुक होगी या फ्रॉक की जो फिनिशिंग है वो बहुत अच्छी आएगी। इसके बाद यहाँ पे एक और सिलाई लगा लेंगे ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो अच्छी आ जाए। और इसके बाद तीरा जोड़ेंगे। तीरा जोड़ने के बाद जो है सारे नेक पे मैंने जो तिरछी पट्टी कट की थी वो हम लगाएंगे। पट्टी को जो है कुछ इस तरह से रखना है, नीचे वाले नेक को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद इसको इसके ऊपर रखेंगे और हाफ इंच जो है नीचे वाली साइड को मतलब उल्टी साइड को फोल्ड कर देंगे। इसके बाद टू पॉइंट्स सिलाई के अंदर रखते हुए फैब्रिक के उसके ऊपर गुलाई में आप लोगों ने लगाना है फैब्रिक, तो ये थोड़ा थोड़ा करके लगाएंगे तो ज़्यादा नीट लगेगा। इसके बाद लास्ट से भी हम हाफ इंच कट कर लेंगे एक्स्ट्रा रख के। उसके बाद इसको भी सेम वे में फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे। कुछ इस तरह से फैब्रिक को आप लोगों ने मशीन के अंदर करना है और इसको फोल्ड करके नीट सा फोल्ड करना है आपने। और इसके बाद जो है इसके ऊपर सिलाई लगानी है। बैक नेक पे पहले मैंने सिलाई नहीं लगाई क्योंकि इस तरह से जो है फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है कि आप एक ही सिलाई में जो सारी सिलाई है उसको ख़त्म करें। तो यहाँ पे जो है वो मैं धागा तोड़ूंगी नहीं, यहाँ से ही सारे नेक पे सिलाई लगा लूँगी। नए आने वाले जो व्यूवर्स हैं उनको मैं welcome करती हूँ अपने चैनल पे और उनसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि इस तरह की अच्छी अच्छी जो वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से आ सके। और यहाँ पे इस तरह से मैंने फैब्रिक को अंदर से कट कर लिया है और इसको हम यहाँ पे सीधा कर लेंगे।
तो जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी किया करें, लाइक ज़रूर किया करें। इस तरह से हम लोगों को थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है कि हमने अच्छी अच्छी वीडियोस जो हैं वो आपके लिए लानी हैं। यहाँ पे हम लोग अब जो निशान लगाया था मैंने फिटिंग का, उसके ऊपर ही सिलाई लगाएंगे। इसको मैंने सीधा कर लिया है इस्त्री के साथ। जिस साइड पे मैंने सिलाई लगाई है उस हिस्से को नीचे की तरफ रखेंगे और हाफ इंच नीचे से फैब्रिक छोड़ देंगे जो कि हम सिलाई के लिए रखेंगे। तो इसके बाद इसको कुछ इस तरह से जोड़ लेंगे। यहाँ पे जो है बॉडी का पीस तैयार है। इसके बाद जो नीचे वाला पार्ट है उसको उल्टा रखेंगे, बॉडी के पीस को सीधा रखेंगे और यहाँ से जो है कट्स को मिलाते हुए जो है सिलाई लगा लेंगे। कट्स को आपने लाजमी मिलाना है ताकि आप जब इसको जोड़ें तो इसमें चुनट्स वगैरह या आ, कम या ज़्यादा फैब्रिक ना हो। इसके बाद जो है नीचे सिलाई लगाएंगे। ये वाली सिलाई जो है बिगिनर्स के लिए बहुत मुश्किल होती है लगानी। ये डबल फोल्ड करके लगाएंगे तो सिलाई अच्छी नहीं आएगी। आप एक दफ़ा इसको फोल्ड कर सकते हैं इस तरह से और इसके बाद जो है दोबारा से इसको फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे तो ये वाली जो सिलाई है बहुत नीट आएगी। यहाँ पे आप लोग पिको भी करवा सकते हैं। यहाँ पे मैंने सिलाई लगाई है तो बारीक सिलाई लगाने से सेम जो है वो लुक पीको वाली ही आती है। यहाँ पे अब बाजू की जो हाफ इंच फैब्रिक मैंने छोड़ा था उसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद बाजुओं में मैंने इलास्टिक लगाना है तो यहाँ पे मैंने इलास्टिक जो है वो आठ इंच कट किया है। आप लोग अपने हिसाब से मतलब मेजरमेंट के हिसाब से कट करेंगे। तो यहाँ पे इसको मैंने कट कर लिया है। इसके बाद एक इंच पे यहाँ पे एक लाइन ड्रा कर ली है जहाँ पे इलास्टिक लगाना है। लाइन ड्रा करने का फ़ायदा ये होगा कि इलास्टिक जो है बिल्कुल आप लोग सीधी लगा सकेंगे। तो इस तरह से करते हुए इलास्टिक के किनारे पे जो है मैंने सिलाई लगाई है। बारीक इलास्टिक भी यूज़ कर सकते हैं आप लोग। यहाँ पे मैंने हाफ इंच इलास्टिक जो है वो चौड़ाई में इस्तेमाल की है। दो तरफ सिलाई लगाई है ताकि इसकी जो चुनट्स हैं वो परफेक्ट हो सकें। यहाँ पे अब हाफ इंच फैब्रिक छोड़ते हुए मैं ये वाली सिलाई भी जो है लगा लूँगी। दोनों साइड से आपने पक्का करना है सिलाइयों को, जब भी आप लोग लगाएं पक्का करके लगाएं ताकि वो ख़राब ना हो। इसके बाद कुछ इस तरह से जो नीचे से हाफ इंच छोड़ा था उस फैब्रिक को अंदर को फोल्ड कर देंगे ताकि इसकी जो एंड से फिनिशिंग है वो अच्छी आ जाए। बाजू को सीधा कर लेंगे, बाजू के फैब्रिक को सीधा कर लेंगे और जो फ्रॉक का फैब्रिक है उसको हम उल्टा रखेंगे। कुछ इस तरह से बाजू के फैब्रिक को अंदर रखते हुए नीचे से और ऊपर से फैब्रिक को कुछ इस तरह से अंदर को फोल्ड करना है और इसके बाद हाफ इंच का फैब्रिक रखते हुए हम इसको साथ जोड़ लेंगे। सिलाई में हमने हाफ इंच का फैब्रिक लेना है। तो कुछ इस तरह से जो है कट को मिलाते हुए यहाँ पे मैंने सारी सिलाई कंप्लीट कर ली है। ये वाली सिलाई जो है थोड़ी थोड़ी करके लगाएंगे तो ये भी नीट ही आएगी। फ्रॉक यहाँ पे हमारा रेडी है। तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। जो पॉइंट्स समझ ना आए आप लोग वो भी पूछ सकते हैं। बाजू आप लोग देख सकते हैं इस तरह तैयार करने से बहुत प्यारी जो है इनकी लुक आती है और पहने हुए बहुत प्यारे लगते हैं। इसके बाद जो इसकी फिनिशिंग की बात है तो आप लोगों के सामने है, फिनिशिंग बहुत नीट आई है। बैक साइड पर मैंने ये एक बटन लगाया है। इस तरह के बटन्स जो हैं वो अच्छे रहते हैं बैक साइड से। फ्रॉक का जो फ्लेयर है वो भी बहुत अच्छा लग रहा है और नीचे जो सिलाई लगाई है बारीक रख के वो तकरीबन जो है वो पीको वाली शेप ही दे रही है। आप लोग इस तरह से सिलाई लगा के बहुत अच्छा सा फ्रॉक तैयार कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।